नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
शिक्षक दिवस के दिन Jharkhand में भिक्षाटन करेंगे गुरुजी। शिक्षक दिवस के दिन Jharkhand के टेट पास पारा शिक्षक भिक्षाटन कर विरोध प्रदर्शन करेंगे। वेतनमान नहीं मिलने से ये लोग सरकार के खिलाफ आक्रोशित हैं। राज्य के टेट पास पारा शिक्षकों का आंदोलन एक बार फिर से तेज होता जा रहा है। शिक्षक दिवस के मौके पर टेट पास पारा शिक्षकों ने सरकार के विरोध में सड़क पर उतरने का निर्णय लिया है। वेतनमान की मांग कर रहे टेट पास पारा शिक्षक सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए इसके विरोध में राजधानी की सड़कों पर शिक्षक दिवस के मौके पर भिक्षाटन करने का निर्णय लिया। बता दें, टेट सफल सहायक अध्यापक संघ सह सदस्य समन्वय समिति के प्रदेश संरक्षक प्रमोद कुमार ने सरकार के उदासीन रवैया पर नाराजगी जताते हुए कहा है कि शिक्षक अपने सम्मान के दिन भी 5 सितंबर को शिक्षक दिवस पर आंदोलन पर रहेंगे, क्योंकि वेतनमान के हकदार को भी वेतनमान से वंचित रखने एवं करने की सरकार ने मंशा बना कर रखी है। बता दें, टेट सफल सहायक अध्यापकों का मानना है कि एक तरफ अल्पसंख्यक विद्यालयों में बिना Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा के सिर्फ प्रशिक्षण के आधार पर ही सीधे बयालीस सौ से छियालीस सौ ग्रेड पे पर बिना किसी परीक्षा के शिक्षक बहाली की गई और विभागीय आदेश को भी प्रतिनिधिमंडल के मिलने ही आनन फानन में बदल दिया गया। डुमरी उपचुनाव थोड़ी देर में शुरू होगी वोटिंग। डुमरी विधानसभा उपचुनाव को लेकर मंगलवार को सुबह सात बजे मतदान शुरू हो जाएगा। बता दें, तीन सौ तिहत्तर पोलिंग बूथ पर सुबह सात बजे से शाम पाँच बजे तक वोटिंग होगी। आठ सितंबर को गिरिडीह के पचम्बा स्थित कृषि उत्पाद विपणन समिति में सुबह आठ बजे से मतगणना शुरू होगी। इस दौरान सोलह काउंटिंग टेबल पर कुल चौबीस राउंड की वोटिंग गिनती होगी। बता दें, डुमरी उपचुनाव को लेकर प्रशासन मुस्तैद है। डुमरी विधानसभा क्षेत्र में कुल मतदाताओं की संख्या दो लाख अंठानवे हज़ार छः सौ उनतीस है, जिसमें पुरुष मतदाता एक लाख चौवन हज़ार चार सौ बावन एवं महिला मतदाता एक लाख चौवालीस हज़ार एक सौ चौहत्तर है। Jharkhand सहायक पुलिसकर्मियों को चार जिलों ने हटाया। सहायक पुलिसकर्मियों में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। एक तरफ मुख्यमंत्री Hemant सोरेन दो वर्ष के लिए अवधि विस्तार देने की घोषणा कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ चार जिले आदेश जारी कर सहायक पुलिसकर्मियों का सेवा मुक्त का लेटर थमा रहे हैं। बता दें, 10 अगस्त को सिमडेगा और dumka, उसके बाद गुमला और लोहरदगा में सहायक पुलिस को सेवा मुक्त कर दिया गया है, जबकि गढ़वा में सेवा मुक्ति का लेटर निकाल दिया गया है। ऐसे में राज्य के विभिन्न जिलों में तैनात 2500 सहायक पुलिसकर्मी असमंजस में हैं। उनका कहना है कि सरकार अपनी मंशा स्पष्ट कर दे कि हमें रखना है या हटाना है। इस मामले में सहायक पुलिस एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष विवेकानंद गुप्ता ने बताया है कि 18 अगस्त को सीएम ने चाईबासा में खुला मंच से दो साल की अवधि विस्तार की घोषणा की थी। कहा था कि अन्य मांगों पर विचार किया जा रहा है, लेकिन कोई फाइल आगे नहीं बढ़ी है। Cm Hemant की साहेबगंज को छिहत्तर योजनाओं की सौगात। Jharkhand की जनता के साथ सरकार पूरी मजबूती के साथ खड़ी है। परिस्थितियां कैसी भी हो, हर वर्ग और हर तबके के विकास के लिए सरकार कार्य कर रही है। सभी का उत्थान हमारा संकल्प है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को साहेबगंज जिले के बरहेट प्रखंड स्थित सिमल ढब्बा में विकास मेला सह जनता दरबार को संबोधित करते हुए ये बातें कही है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सरकार कई योजनाएं चला रही है, इन योजनाओं को आप तक पहुंचाने का काम हो रहा है। आप भी आगे आए और इन योजनाओं से जुड़े। जब सरकार और जनता एक साथ आगे बढ़ेगी तो राज्य भी विकास के पथ पर तेजी से आगे बढ़ेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि अब अधिकारियों को गांव-गांव जाना होगा, इसके लिए एक कैलेंडर बनेगा। वन पट्टा देने के लिए अड़तालीस हजार आवेदनों का होगा निपटारा। हेमंत सरकार राज्य के भूमिहीन आदिवासियों को अगले महीने से अभियान चलाकर वन पट्टा देगी। मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ने कार्य योजना पर काम शुरू कर दिया है। जानकारी के मुताबिक तीन साल पहले इस दिशा में पहल हुई थी, लेकिन अब भी एक लाख दस हजार में से करीब अड़तालीस हजार आवेदन लंबित हैं। वर्ष 2006 से शुरू हुई इस योजना के तहत अब तक मुश्किल बासठ हजार आदिवासियों को ही वन पट्टा का आवंटन होने पर सीएम सोरेन ने नाराजगी जताई है। स्टालिन के बयान पर स्थिति स्पष्ट करे सीएम बाबूलाल मरांडी। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने विपक्षी गठबंधन इंडिया के घटक झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष सह मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से उदयनिधि स्टालिन के बयान पर जवाब मांगा है। मरांडी ने कहा है कि राज्य की सनातन धर्म संबंधी बयान पर हेमंत सोरेन का जवाब जानना चाहती है, उन्हें इस संबंध में स्थिति स्पष्ट करनी चाहिए। बाबूलाल ने कहा है कि विगत दिनों मुंबई में इंडी अलायंस की बैठक हुई, जिसमें राज्य के सत्ताधारी गठबंधन झामुमो, कांग्रेस और राजद के शीर्ष नेतागण शामिल हुए। इसके बाद तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के बेटे और तमिलनाडु सरकार में मंत्री उदयनिधि स्टालिन ने सनातन धर्म को डेंगू मलेरिया की उपमा देते हुए सनातन को समाप्त कर देने की बात कही। मरांडी ने कहा है कि स्टालिन के बयान से करोड़ों सनातन धर्मावलंबी आहत हुए हैं। उन्होंने कहा है कि सनातन संस्कृति लाखों वर्षों से चलती आ रही है, इसे समाप्त करने की बात करने वाले खुद मिटते चले गए।
कोल बेयरिंग एक्ट में संशोधन से Jharkhand को होगा नुकसान। कोयला मंत्रालय भारत सरकार की ओर से प्रस्तावित the coal bearing area amendment bill 2023 के कई बिंदुओं पर Jharkhand सरकार ने अपना विरोध जताया है। खान एवं भूतत्व विभाग Jharkhand सरकार ने अपना पक्ष रखते हुए कहा है कि यह बिल देश और राज्य हित में नहीं है। केंद्र सरकार ने इस बिल पर Jharkhand सरकार से राय मांगी थी। Hemant सरकार ने कहा है कि प्रस्तावित बिल की मूल भावनाओं में कई अनुचित बदलाव से Jharkhand प्रदेश को भारी नुकसान होगा। Jharkhand के आदिवासी मूलवासियों के हक अधिकारों का हनन होगा। आगे कहा गया है कि राज्यवासियों और जल, जंगल, जमीन और खनिज संपदा से जुड़े मुद्दे को राज्य सरकार उठाती रही है। राज्य सरकार का मानना है कि कोयला मंत्रालय भारत सरकार की ओर से प्रस्तावित यह बिल देश और राज्य हित में नहीं है। नौकरी देना भ्रष्टाचार तो यह बार बार होगा, Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि बीते 20 सालों में Jharkhand को गरीबी से निकालने का कोई प्रयास नहीं हुआ है। आज जब हमारी सरकार राज्य से गरीबी को खदेड़ने का काम कर रही है तो कुछ लोगों को अच्छा नहीं लग रहा है। सरकार को अस्थिर करने का प्रयास हो रहा है। मुख्यमंत्री सोमवार को गोड्डा और साहेबगंज के बरहेट में सभा को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने पूछा कि क्या महिला, वृद्ध व दिव्यांगों को पेंशन देना भ्रष्टाचार है? क्या बालिकाओं को बालिका समृद्धि योजना का लाभ देना अहंकार है? क्या बेरोजगारों को नौकरी देना भ्रष्टाचार है? क्या खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करना भ्रष्टाचार है? अगर यह भ्रष्टाचार है तो उनकी सरकार बार बार ऐसा करेगी। हाई कोर्ट के आदेश पर Hemant सोरेन समेत 20 पर ऑनलाइन शिकायत। साहिबगंज में अवैध खनन व उसके परिवार को लेकर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन, उनके राजनीतिक सलाहकार अभिषेक प्रसाद पिट्टू, विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा, साहेबगंज डीसी रामनिवास यादव और तत्कालीन एसपी अनुरंजन किस्पोट्टा समेत 20 पर एफआईआर दर्ज करने का आवेदन ऑनलाइन एफआईआर सिस्टम व साहेबगंज के मुफस्सिल थाने में दिया गया है। हाई कोर्ट ने तीर्थनाथ आकाश व अनुरंजन अशोक द्वारा दायर रिट पिटीशन उन्नीस सौ चौवन बाई दो हज़ार इक्कीस में आदेश दिया था कि दोनों साहेबगंज के ज्यूरिडिक्शन थाने में शिकायत दर्ज कराए। दोनों को आदेश दिया गया था कि वे इस मामले में संबंधित साक्ष्य भी पुलिस को सौंपे। अनुबंध कर्मी की सेवा नियमित मामले में फैसला सुरक्षित। Jharkhand हाई कोर्ट में 10 साल से अधिक समय से अनुबंध पर काम कर रहे कर्मियों की सेवा नियमित करने के मामले में सोमवार को सुनवाई पूरी हो गई है। सुनवाई पूरी करने के बाद हाई कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। सोमवार को सरकार की ओर से दलील पेश की गई। प्रार्थियों की ओर से पहले ही दलील पेश की जा चुकी है। इस संबंध में नूतन कुमारी समेत चौरासी अलग अलग याचिकाएं दाखिल की गई है। प्रार्थी की ओर से कहा गया है कि राज्य के विभिन्न विभागों में कंप्यूटर ऑपरेटर समेत अन्य पदों पर 10 वर्षों से अधिक समय से अनुबंध पर काम कर रहे हैं। उमा देवी केस में सुप्रीम कोर्ट के आदेश का हवाला देते हुए प्रार्थियों ने सेवा नियमित करने का आग्रह अदालत से किया है।
सुखाड़ अकाल क्षेत्र घोषित करने की मांग को लेकर प्रदर्शन। औसत से काफ़ी कम बारिश होने के कारण पलामू जिले में खरीफ फसलें नष्ट हो गई है। सुखाड़ और अकाल की स्थिति बनी हुई है। इससे परेशान दर्जनों ग्रामीणों ने पलामू को सुखाड़ अकाल क्षेत्र घोषित कर युद्ध स्तर पर राहत कार्य चलाने की मांग को लेकर सोमवार को समाहरणालय में प्रदर्शन किया। बता दें, लाल झंडे के साथ बड़ी संख्या में ग्रामीणों ने समाहरणालय के मुख्य गेट को जाम रखा। गेट से निकल रहे उपायुक्त एवं उप विकास आयुक्त का वाहन इसमें कुछ देरी फंसा रहा। घेराव के बाद समाहरणालय के सामने धरना दिया गया। मौके पर Jharkhand ग्रामीण मजदूर सभा के अध्यक्ष नर्मदेश्वर सिंह ने कहा है कि बारिश नहीं होने के कारण खरीफ फसलों को भारी नुकसान पहुंचा है। बैकलॉग वैकेंसी की भरमार, नहीं मिल रहे योग्य अभ्यर्थी। Jharkhand में बैकलॉग विज्ञापनों की भरमार है। राज्य सरकार के द्वारा सरकारी विभागों में खाली पड़े पदों को भरने के लिए नियुक्ति परीक्षा जेपीएससी और जेएसएससी के माध्यम से ली जा रही है। मगर विडंबना यह है कि एक तरफ सामान्य कोटि में कट ऑफ हाई होने के बावजूद सफल होने वाले अभ्यर्थियों की काफ़ी संख्या होती है, तो वहीं दूसरी ओर एससी एसटी कोटे के लिए आरक्षित पदों पर योग्य अभ्यर्थी नहीं मिल पाते। ऐसे में खाली पड़ी यह रिक्तियां बैकलॉग रिक्त के रूप में मानकर सरकार द्वारा बार बार विज्ञापन निकाले जाते हैं। इसके बावजूद इस कोटि में अभ्यर्थियों द्वारा निर्धारित अर्हता नहीं प्राप्त किए जाने की वजह से सीटें खाली रह जाती है। Jharkhand में दो दिनों तक अच्छी बारिश का पूर्वानुमान। Jharkhand में पिछले 24 घंटे में मानसून एक बार फिर सक्रिय हुआ है। गोरखपुर से पटना होते हुए ईस्ट सेंट्रल बंगाल की खाड़ी तक बने मानसून टर्फ लाइन और उत्तर पूर्वी बंगाल की खाड़ी के ऊपर बने साइक्लोनिक सर्कुलेशन की वजह से पिछले 24 घंटे में अच्छी बारिश राज्य भर में हुई है। वहीं कुछ इलाकों में भारी वर्षा होने की भी सूचना है। बता दें, मौसम केंद्र Ranchi के अनुसार पिछले 24 घंटे में सबसे अधिक 80 मिलीमीटर वर्षा धनबाद के पंचेत में रिकॉर्ड किया गया है। धन्यवाद।